Hello everyone, welcome back to my channel, Puntined with Honey. First of all, wish you all a very happy, prosperous and bright Diwali. Guys, आज ना मैं आपको कोई nursery visit करा रही हूँ, ना कोई fertilizer बता रही हूँ, ना कोई plant overview देने जा रही हूँ, आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, कि आप किस तरह से अपने खुद के garden से cut flowers, green plant, flower petals से बहुत ईजली अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं, जैसे मैंने किया है, अगर आप भी इस डिवाली में चाहते हैं अपने घर को इस तरह डेकोरेट करना, तो आप मेरी वीडियो की help लेज़ कर से. Guys, यह आप देख सकते हैं, यह मेरा bamboo का plant, जिसको मैंने अपने डेकोरेशन में यूज किया है, और यह मेरे rose के flowers, यह भी मैंने अपने garden में ग्रो करें, मैंने इसमें कुछ भी artificial use नहीं किया है, यह सब कुछ natural है, और यह सब कुछ मेरे garden का ही है, और उसके बाप आप देख सकते हैं, यह flower petals, यह flowers, यह flowers भी मैंने अपने garden सही लिये हैं, और next, यह marigool के flowers, यह भी मेरे garden के हैं, यह मेरे gladius के flowers, यह भी मैने अपने garden में खुद से ग्रो करें हैं, और यह मेरे planters, जिसको भी मैंने अपने decoration के लिए यूज किया है, अगर हम अपने इस दबाली को eco-friendly बनाना चाहते हैं, तो आप अपने near and dear ones को eco-friendly gifts, जैसे कि show plants, fly plants, supplements, gifts कर सकते हैं, जो एक बहुत अच्छा gifting option है, तो जैसे कि दिवाली में कई जगा पर pollution हो जाता है पटागों की वज़े से, तो अगर आप अपने घर में plants रखेंगे तो हमारी दिवाली oxygen से भर पूर दिवाली होगी, और हमारे घर को beautiful बनाने के साफ साफ यह plants हमें pollution से भी बचाएंगे, तो friends इस दिवाली आप सब भी अपने घर को plant से decorate करें और दूसरों को भी plant gift करके eco-friendly दिवाली celebrate करें, So, once again, honey wishes you all a very happy दिवाली, thank you and please don't forget to like, share and subscribe my channel.